हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल हेल्दी लाइफ में। दोस्तों, सब्जी की टोकरी में सामान्य सा दिखाई देने वाला टमाटर कई असामान्य गुणों से भरपूर होता है। यह न सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ाता है, बल्कि इसके अंदर पाए जाने वाले विटामिन ए और विटामिन सी जैसे कई गुणकारी तत्व स्वास्थ्य के लिए भी फायदेमंद होते हैं। तो आज के यह वीडियो में हम टमाटर से होने वाले फ़ायदों के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपा करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन यानी कि घंटी के बटन को दबा दीजिए और ऑल बटन पे क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाले मेरे सभी वीडियोस की आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जो दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं टमाटर के फ़ायदों के साथ। नंबर वन, स्किन के लिए यानी कि त्वचा के लिए। दोस्तों, टमाटर का नियमित सेवन आपकी त्वचा के निखार में चार चाँद लगा देता है। टमाटर में लाइकोपिन नामक एक एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होता है जो त्वचा को सूरज की हानिकारक किरणों की क्षति से बचाता है। यह त्वचा को यूवी प्रकाश क्षति से बचाता है, यानी कि अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाता है, जो चेहरे पर रेखाएँ और झुर्रियों के मुख्य कारणों में से एक है। इसके अलावा चेहरे पर बड़े रोम छिद्रों को कम करने के लिए टमाटर का इस्तेमाल किया जा सकता है। यह मुहासे और त्वचा पर चकत्ते या मामूली जलने के निशान के इलाज में भी मदद कर सकता है। त्वचा पर टमाटर के गूदे को रगड़ने से त्वचा को चमकाता है। नंबर टू, हड्डियों के लिए। दोस्तों, टमाटर में विटामिन के और कैल्शियम की उपस्थिति के कारण यह आपकी हड्डियों के लिए एक अच्छा आहार है। दोनों ही तत्व हड्डियों को मजबूत बनाने और उनकी मरम्मत करने के लिए लाभदायक है। इसमें निहित लाइकोपिन नामक एंटीऑक्सीडेंट भी हड्डियों को बेहतर बनाने के लिए जाना जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस से लड़ने का एक प्रभावी तरीका है टमाटर को खाना। ऑस्टियोपोरोसिस एक बीमारी है जो हड्डी के फ्रैक्चर, विकलांगता और विकृति का कारण बन सकती है। नंबर थ्री, नेत्र दृष्टि में सुधार लाने के लिए। मित्रों, टमाटर में विटामिन सी और विटामिन ए की अधिक मात्रा आपकी दृष्टि में सुधार करने में मदद कर सकते हैं और रात के अंधेपन को रोक सकते हैं। हाल में हुए एक शोध से पता चला है कि टमाटर में विटामिन ए मैक्यूलर डीजनरेशन के जोखिम को कम करने में मदद करता है। चकत्तेदार अधःपतन एक गंभीर और अपरिवर्तनीय नेत्र विकार है। टमाटर मोतियाबिंद के विकास के जोखिम को भी कम कर सकता है। इसके अलावा टमाटर में फाइटोकेमिकल एंटीऑक्सीडेंट जेक्सैंथिन, ल्यूटिन और लाइकोपिन होते हैं जो आंखों की रोशनी को किसी भी प्रकार की क्षति पहुंचने से बचाते हैं। नंबर फोर, बालों की समस्याओं के लिए।
मित्रों, टमाटर आपके बालों को स्वस्थ, घना व बेहतर बनाने में मदद कर सकता है। टमाटर में विटामिन और आयरन मौजूद होते हैं जो बालों को मजबूत करने के साथ साथ बेजान, क्षतिग्रस्त और निर्जीव बालों को भी एक नया जीवन प्रदान करने में और नई चमक देने में मदद करता है। इसके अलावा टमाटर में उपस्थित अम्ल आपके बालों के पीएच स्तर को संतुलित करने में मदद करता है, जो बदले में बालों के रूखे रंजक को दूर करके आपके बालों को प्राकृतिक रंग देता है। यदि आप खुजली और रूसी से परेशान हैं तो आपके बालों पर शैम्पू करने के बाद टमाटर का रस लगाएँ। इसे चार से पाँच मिनट तक छोड़ दें और फिर ठंडे पानी से धो लें। नंबर फोर, रक्त शर्करा का स्तर कम करने के लिए, यानी कि डायबिटीज़ के लिए। दोस्तों, रक्त शर्करा के स्तर को कम करने के लिए डाया टमाटर मधुमेह रोगियों के लिए एक अच्छा आहार है। इसमें बहुत कम कार्बोहाइड्रेट होता है जो मूत्र ग्लूकोज के स्तर को नियंत्रित करने में सहायता करता है। टमाटर क्रोमियम का भी एक बहुत अच्छा स्रोत है जो रक्त शर्करा के स्तर के साथ साथ फाइबर को नियंत्रित करने में मदद करता है। शोधों के अनुसार फाइबर रक्त शर्करा के स्तर को अधिक होने से रोकने में मदद करता है। कई अध्ययनों से पता चला है कि टमाटर में उपस्थित एंटीऑक्सीडेंट्स मधुमेह से प्रभावित होने वाली किडनी और रक्त प्रवाह को भी सुरक्षा प्रदान करता है। इसके अलावा टमाटर जैसा कम कैलोरी वाला भोजन वजन कम करने की कोशिश कर रहे मधुमेह रोगियों के लिए भी उपयोगी साबित हो सकता है। नंबर फाइव, कैंसर से बचाव के लिए। मित्रों, राष्ट्रीय कैंसर संस्थान के जर्नल में प्रकाशित एक अध्ययन से पता चला है कि अधिक टमाटर खाने से प्रोस्टेट कैंसर का खतरा कम हो सकता है। टमाटर में मौजूद लाइकोपिन नामक एक एंटीऑक्सीडेंट फेफड़े, पेट, ग्रीवा, मुंह, ग्रसनी, गले, अन्न प्रणाली, कॉलन, गुदा और डिम्ब ग्रंथि के कैंसर जैसे अन्य कैंसर के जोखिम को भी कम कर सकता है। यदि टमाटर को जैतून के तेल के साथ पकाया जाए तो इसके कैंसर विरोधी गुणों के लाभ अधिकतम हो सकते हैं। नंबर सेवन, वजन घटाने में मददगार। दोस्तों, टमाटर आपका वजन कम करने में भी मदद कर सकते हैं। टमाटर में बहुत कम फैट पाया गया है और साथ ही इसमें शून्य कोलेस्ट्रॉल होता है। इसमें बहुत सारा पानी और फाइबर होता है, इसलिए यह आपको ज़्यादा कैलोरीज गेन कराए बिना आपके पेट को तेज़ी से भरने में मदद करता है। यदि आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो अपने आहार में बहुत से टमाटर शामिल कर लें। आप इसे एक फल की तरह कच्चा खा सकते हैं या फिर इसे सलाद, कैसरोल, सैंडविच और अन्य भोजन में भी शामिल कर सकते हैं। नंबर एट, नींद को बढ़ावा देने के लिए। दोस्तों, पेंसिल्वेनिया की एक विश्वविद्यालय में हुए अध्ययन के मुताबिक जो लोग लाइकोपिन का सेवन करते हैं वे लोग उन लोगों के मुकाबले बेहतर नींद का आनंद लेते हैं जो इसका सेवन नहीं करते हैं, और टमाटर लाइकोपिन का एक बहुत बढ़िया स्रोत है। इसके अलावा टमाटर में विटामिन सी भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है और अपने दैनिक आहार में विटामिन सी के अधिक स्तर स्तर को शामिल करना शांति प्रदायक नींद दे सकता है।
तो अगर आप ठीक से सो नहीं पा रहे हैं तो रात के खाने में टमाटर सूप या टमाटर युक्त सलाद खाने का प्रयास करें। नंबर नाइन, रक्तचाप को कम करने के लिए। दोस्तों, पोटेशियम से समृद्ध टमाटर हाई बीपी को कम करने में मदद कर सकता है। अधिक सोडियम का सेवन करना रक्तचाप बढ़ा सकता है, जिससे पोटेशियम की कमी हो सकती है। पोटेशियम आपके शरीर से सोडियम को निकालने में मदद करता है। ताज़ा टमाटर का सिर्फ एक कप पोटेशियम की आपकी दैनिक आवश्यकता का 11.4 प्रतिशत होता है। अतः अधिक टमाटर का सेवन करना हाई बीपी से लड़ने और विभिन्न हृदय स्थितियों के जोखिम को कम करने के लिए एक शानदार तरीका है। इसके अतिरिक्त टमाटर में लाइकोपिन, विटामिन ए और विटामिन सी, फाइबर और कैरोटीनॉइड जैसे शक्तिशाली पोषक तत्व होते हैं जो हृदय रोग के जोखिम को कम करने के लिए मिलकर काम करते हैं। नंबर टेन, सूजन को कम करने में फ़ायदेमंद। दोस्तों, बायोफ्लेवोनॉइड्स और कैरोटीनॉइड जैसे एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट्स की मौजूदगी के कारण टमाटर दर्द को कम कर सकते हैं। नियमित रूप से हल्के से मध्यम दर्द महसूस करने वाले लोग अक्सर सूजन का शिकार बनते हैं और टमाटर में निहित सूजन को कम करने वाले गुण सूजन व जलन को कम करके आपको बार-बार होने वाले दर्द से राहत प्रदान करते हैं। एक अध्ययन में पाया गया है कि टमाटर का रस रोजाना पीने से टीएनएफ अल्फा के रक्त के स्तर को कम किया जा सकता है, जो कि 34 परसेंट तक सूजन का कारण बनता है। टमाटर हृदय रोग, कैंसर, ऑस्टियोपोरोसिस और अल्जाइमर जैसी पुरानी स्वास्थ्य समस्याओं से पीड़ित लोगों के लिए एक अच्छा भोजन है। तो अगली बार जब आप फल सब्जी की खरीदी करने जाए तो अपनी टोकरी में टमाटर को शामिल करना ना भूलें। चाहे आप ताज़े टमाटर का सेवन करें या फिर उसे उससे बने हुए रस, सलाद, सूप आदि का सेवन करें, ये सभी आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत बढ़िया है। तो दोस्तों, टमाटर के फ़ायदे जानने के साथ साथ उसके नुकसान या उसके साइड इफ़ेक्ट जानना भी उतना ही ज़रूरी है। तो आइए उसके बारे में भी चर्चा करते हैं। दोस्तों, टमाटर में लाइकोपिन नामक एक फाइटोकेमिकल पाया जाता है। इस फाइटोकेमिकल का अत्यधिक सेवन हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली की नियमित गतिविधियों में हस्तक्षेप कर सकता है और इसे धीमा कर सकता है। नतीजन हमारा शरीर कई सामान्य माइक्रोबियल बीमारियों से खुद को बचाने की क्षमता खो देता है। इसके अतिरिक्त यह शरीर क्षति के मरम्मत के लिए असमर्थ हो जाता है। टमाटर अनेक अम्लों का एक समावेश है जिसका अत्यधिक सेवन जठरांत्र विकारों को पैदा कर सकता है। टमाटर की लाइकोपिन सामग्री के परिणामस्वरूप इरिटेबल बाउल सिंड्रोम आईबीएस जैसे कुछ गंभीर आंतों की समस्याएँ हो सकती है। टमाटर के सेवन से किडनी में पथरी निर्माण को प्रोत्साहन मिल सकता है। टमाटर के बीज कैल्शियम और ऑक्सालेट यौगिकों में समृद्ध होते हैं। यदि आप पहले से ही गुर्दे की समस्याओं से ग्रस्त हैं तो इसका सेवन ना करें। अध्ययनों से पता चला है कि टमाटर के बीज में मौजूद लाइकोपिन पुरुष प्रोस्टेट ग्रंथि में असामान्यताएँ पैदा कर सकता है। यह दर्द पेशाब में कठिनाई और स्तंभन दोष आदि का कारक है। टमाटर का लंबी अवधि के लिए लगातार खपत आपकी त्वचा का रंग बदल सकता है और आपकी त्वचा पर नारंगी रंग का थोड़ा सा प्रतिबिंब नजर आ सकता है।
दोस्तों, मुझे यकीन है कि दुष्प्रभावों की कोई भी मात्रा आपको अपने पसंदीदा टमाटर से दूर नहीं रखेगी, लेकिन इन दुष्प्रभावों को ध्यान में रखने की कोशिश करें और अपनी टमाटर की खपत को सीमित करें। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आज का ये वीडियो देखने के बाद आपको टमाटर के फ़ायदे और उससे होने वाले नुकसान के बारे में उपयोगी जानकारी हासिल हुई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों और परिवारजनों में इसे शेयर कीजिए। यदि आप अन्य कोई विषय के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिखें, मैं वो सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाने की अवश्य कोशिश करूँगा। Thank you.